तीन हज़ार रुपये की अगर वो जो इनकम कर रहा है, अगर वो अपने खेत में रह करके वो अगर वो तीस लाख रुपए कमा सकता है, तो मैं ये चाहती हूँ कि उस किसान के लिए और उससे बड़ा कुछ नहीं हो सकता।
जी। जी। हमारे साथ Sikar जिले की एक ऐसी महिला है जो खेती करके आज लाखों रुपए महीने के कमा रही है और महिलाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत भी वो बन रहे हैं। तो आज उनसे हम मुलाकात करवाने जा रहे हैं। राम राम सर।
राम राम सर।
हमारे सभी दर्शकों की तरफ से आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद सर।
और सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहूँगा कि आज भी हमारे देश में जो गांव है, हम जैसे कि हम गांव से बिलोंग करते हैं, तो गांव में ये माना जाता है कि महिलाओं का काम है कि वो घर में जो घर का कामकाज है वही संभाले। लेकिन जैसे हमने आपका फार्म देखा और आपकी जो कहानियाँ हैं, आपका जो फार्म विजिट किया वो सुनी हमने, तो वास्तव में हमें लगा कि महिलाएं पीछे नहीं हैं और आज आप पुरुषों के तरह आप कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं और एक इनकम जनरेट कर रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमारे लिए गर्व की बात है। और प्रणाम करते हैं हम ऐसी महिलाओं को जो पुरुषों की बराबर में खड़ी है। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को आपका इंट्रोडक्शन दे दीजिए, आपका नाम और आप कहाँ से बिलोंग करते हैं।
राम राम किसान भाइयों, मेरा नाम Santosh Khedad है, मैं गांव Beri जिला Sikar Rajasthan की रहने वाली हूँ।
संतोष जी, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है?
सर मैंने टेंथ क्लास तक पढ़ाई की है और पढ़ाई जब मैं करती थी तो मुझे यही लगता था कि मुझे खेती में ज़्यादा अनुभव था, क्योंकि मैं खेत में ही काम करना चाहती थी और आज मैं खेती में ही बड़ी हूँ, क्योंकि मुझे खेती से पहले शुरू से भी लगाव था।
जी। जी।
जब मैं स्कूल में जाती थी तो खेत का काम करके बाद में स्कूल में जाती थी।
आप जो ये खेती कर रहे हैं तो आपको ये प्रेरणा कहाँ से मिली?
ये शुरू में मेरे पति होमगार्ड की नौकरी करते थे, तो ये खेती में कुछ नहीं होता था, क्योंकि इसमें हम बाजरा ही बोते थे तो सामने आती थी खेती, क्योंकि कहते हैं खेती हमें कुछ नहीं दे सकती, वो सामने ही आती है।
जी। जी। जी।
तो यही सुना था, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना अलग हट के करें, क्योंकि अलग हट करे करेंगे तभी हमें कुछ इनकम होगी।
बिल्कुल सही कहा। जी। सही बात है।
तो मेरे पति ने कहा कि कौन से पेड़ लगाने चाहिए, तो मैंने सुना था कि अनार, एक अनार सौ बीमार, तो anar ki kheti सबसे अच्छी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर मैंने कहा अनार ही लगाते हैं, तो हमने उद्यान विभाग से Sikar से अनार की पौध ली जो सब्सिडी पे मिलती थी।
जी।
तो हमने 2008 में ये अनार के प्लांट लिए, 220 प्लांट हमें मिले थे और वो हमने अपने पाँच बीघा खेत में लगाए थे।
जी। जी।
लगाने के बाद हमारे पास पानी का कोई कुछ ही नहीं था।
सोर्स नहीं था पानी का। जी।
हाँ, इसलिए हमने पहले ट्यूबवेल बनवाया और फिर इंजन सेट से हमने पाँच साल तक इन पेड़ों को पाला है।
जी। जी।
और फिर हमने ड्रिप सिस्टम लगाई, क्योंकि इतना पानी हम व्यर्थ करते हैं, तो इसलिए ड्रिप सिस्टम से हम अपने पानी को भी बचा सकते हैं, इसलिए हमने फिर ड्रिप सिस्टम लगाया था।
जी। जी। तो मतलब आप 2008 में स्टार्टिंग में आपने 220 पौधों से ये जो खेती की है वो शुरुआत करी थी।
जी।
इसके पीछे कोई कहानी है जहाँ से आपको प्रेरणा मिली, ऐसी कोई कोई वाक्य आप दर्शकों को बताना चाहेंगे?
हाँ, इसके पीछे ये कहानी थी क्योंकि गरीबी इंसान को हर कुछ सिखाती है।
जी।
तो मेरे पति वहाँ रहते थे तो उन्होंने बगीचा लगा रखा था, तो उन्होंने इनको ये कहा कि भाई तू इस तीन हज़ार रुपये की नौकरी से क्या कमाएगा, तो क्यों ना तू अलग हटके कर।
जी।
तो इन्होंने कहा साहब आपने अनार लगा रखे हैं, तो इन्होंने वहाँ जाके देखा करौली में लगे थे, तो वहाँ खूब सारे अनार लगे थे।
जी।
तो उस समय भाव भी था ढाई सौ रुपये था।
जी।
तो ये सोच करके ही हमने ये प्लांट लगाए थे और उसी के साथ हमने, हमारा गैप उस समय पंद्रह बाई पंद्रह का था।
जी।
तो खेती को हम जितना बढ़ाएंगे उतना ही बढ़ सकती है।
सही बात है।
तो जो बीच का गैप था उनमें हमें पंद्रह बाई पंद्रह पे हमने फिर बीच में मौसमी लगा दी थी।
जी।
तो मौसमी लगाने के बाद हमने सोचा क्यों ना हम इसे आगे बढ़ाएं, क्योंकि एक ही पे तो हम निर्भर रह नहीं सकते।
जी। हाँ, निर्भर रहना गलत है।
हाँ, तो इसलिए हमने फिर जब अनार से प्रोडक्शन मिलने लगा तो शुरू में 2011 में हमें तीन लाख रुपए की इनकम हुई थी।
जी।
उसके बाद हमने सोचा क्यों ना हम इसी से आगे बढ़ाएं, तो हमने इन्हीं के मदर प्लांट तैयार करना शुरू कर दिए।
जी। जी।
तो फिर हमने बीस हज़ार प्लांट अनार के लगाए और उसके बाद हमने डेढ़ सौ प्लांट अपने खेत में मौसमी के लगाए।
जी।
और उसके बाद हमने एप्पल, नींबू, चीकू, थाई बेर हर वैरायटी के इसमें मदर प्लांट लगा दिए, ताकि हर एक किसानों को, क्योंकि ये जो साई शरबती होती है नींबू की, जो हमें गर्मियों में फसल देती है, क्योंकि गर्मी में मार्केट अच्छा मिलता है तीन सौ रुपये चार सौ रुपये, तो वही हमने नींबू लगाया।
जी। जी। जी।
तो आज जो किसान भाई हैं जो ज़्यादा कम मेहनत कर रहे हैं तो वो मौसमी और नींबू लगा रहे हैं, क्योंकि इसमें इनकम भी ठीक है और मेहनत भी कुछ नहीं है।
जी। जी। जी।
तो इसलिए हमने हर वैरायटी के अपने ही खेत में पौध तैयार करना शुरू कर दी।
जी। अच्छा, आप पौध भी तैयार कर रहे हैं?
तो किसान जी, क्योंकि उससे किसान भाइयों को ओरिजिनल क्वालिटी की पौध चाहिए।
जी जी जी। हाँ, ये भी एक समस्या है कि किसान अदर स्टेट से भी पौधे लाते हैं और वो वहाँ से उनके साथ में काफ़ी सारी धोखाधड़ी भी होती है, तो ये भी किसानों के लिए एक प्लेटफॉर्म आपने तैयार किया, वो भी बहुत अच्छी बात।
जी। हाँ। जी।
अपने फार्म के बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू दे दीजिए कि आपने किस हिसाब से क्या क्या लगा रखा है।
किसान भाइयों, आपको ये होता है कि खेती जो है घाटे का सौदा है, ये मत मानो।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये कहावत है एक।
जी, ये कहावत है कि घाटे का सौदा है, अपने बच्चों को सरकारी नौकरी के लिए भगा रहे हैं कि भाई खेती में रह के क्या करोगे, हमने भी इतने सालों कमा लिया, कुछ नहीं मिला।
जी। सही बात है। जी।
तो इसलिए ऐसे किसान भाइयों की सोच अब बदल चुकी है, क्योंकि हर एक किसान भाई नौकरी पे न जाके अपनी खेती में कमा रहा है।
जी।
खेती एक ऐसी चीज़ है जिसमें हम दो गुना लाभ कमा सकते हैं।
बिल्कुल।
कहते हैं ना, इसमें अगर जितनी मेहनत करेंगे उतना हम कमाएंगे।
जी, सही बात।
तो हर एक किसान भाई अब इस खेती पे जुड़, खेती से जुड़ चुका है।
हम्म।
और हमने अपने इस पाँच बीघा में ही लगाए थे और इस पाँच बीघा में लगा करके हमने दो सौ बीस अनार के लगाए थे और डेढ़ सौ इसमें मौसमी के लगा दिए, सौ एप्पल के लगा दिए, क्योंकि शुरुआत में कहते हैं कि जम्मू कश्मीर में होता है एप्पल, और वही हमने आज rajasthan में तैयार करके दिखाया है।
जी। जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, आपने यहाँ पे एप्पल लगा रखा है और एप्पल प्रोडक्शन दे रहा है?
जी, एप्पल प्रोडक्शन दे रहा है। हमारे पास दो हज़ार सोलह में प्लांट आया था, आज उसका प्रोडक्शन हो रहा है बीस से पच्चीस किलो तक एवरेज आ रहा है।
जी। कितने साल हो गए आपको एप्पल का प्रोडक्शन लेते हुए?
उसे हमें आज दो हज़ार सोलह में मिला था वो, और तीन साल हो गए, आज चार साल हो गए उसके प्रोडक्शन लेते हुए।
जी।
मैं चाहती हूँ कि हर एक किसान भाई जब पौध लगाता है तो उन्हें ड्रिप सिस्टम ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि ड्रिप सिस्टम से हमारा जो पानी है वो व्यर्थ नहीं होगा, हमारा पेड़ है वो अच्छी तरह ग्रोथ करेगा और उसकी जो जड़ें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं।
हम्म। बेहतरीन। जी। जी।
और ये जो किसान भाई है रसायन अपने खेतों में डाल रहे हैं तो उन्हें उनके जो पेड़ हैं वो बिल्कुल डैमेज हो रहे हैं।
जी। बिल्कुल।
वो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल तक फल देंगे, उसके बाद वो ख़त्म हो जाएंगे और उनका ना ही मार्केट में भाव है, क्योंकि रसायन डालने से उसका जो फल है वो दो या तीन दिन तक ही ठहराव करेगा।
जी। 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 बिल्कुल सही बात है।
और हमारा जो हमने जैविक तरह ये कर रखा है अपना जो,
ये जो आपने जो पूरा फार्म है वो अपना जैविक डेवलप कर रखा है।
हाँ जी, इसकी हमारी ये खासियत है कि इसमें जैविक तरीके से करने से हमारा जो फल है, अगर हम अनार का तोड़ के रखेंगे तो एक महीने तक ये ख़राब नहीं होगा।
जी। जी।
और यही हमारी सबसे खासियत है। और इसका मिठास भी बहुत अच्छा है और इसकी साइज़ भी आधा किलो से लेकर के 600-700 ग्राम तक की साइज़ जाती है।
जी। अ, संतोष जी ने एक बहुत अच्छी बात बताई थी कि जो खेती है वो घाटे का सौदा है। ये सही बात है, आमतौर पर यही बात सुनने को मिलती है। लेकिन इन्होंने इसके साथ में एक चीज़ और बताई है कि पहले ये भी इस बात को मानते थे कि हाँ घाटे का सौदा है, लेकिन कब मानते थे वो? जब मानते थे जब ये बाजरा गेहूं वगैरह की जो परंपरागत खेती होती थी तब मानते थे। लेकिन फिर उसके बाद में 2008 से इन्होंने स्टार्ट किया। उस टाइम पर परंपरागत खेती को छोड़कर ये टेक्निकल फार्मिंग पर आए और ऑर्चार्ड वगैरह लगाया, इन्होंने बगीचा लगाया। उसके बाद में वो जो कहावत थी उसको इन्होंने गलत सिद्ध कर दिया। खेती घाटे का सौदा है, लेकिन अगर हम परंपरागत तरीके से खेती कर रहे हैं तभी है। अगर थोड़ा सा हटकर वो जो लकीर बनी हुई है उससे हटकर अगर हम खेती करेंगे तो खेती घाटे का सौदा नहीं है, जैसा कि इन्होंने सिद्ध कर दिया है। संतोष जी, आप अपने बारे में बता दीजिए कि आप कहाँ पर सम्मानित हुए और किसानों के लिए आप क्या कर रहे हैं, वो थोड़ा सा बता दीजिए।
मुझे हर जगह सम्मान मिला है। मुझे जैसे हमारे जो मुख्यमंत्री जी थे पहले वसुंधरा जी थे, उन्होंने भी मुझे सम्मान, हाँ जी, प्रभुलाल सैनी जी थे, उन्होंने भी सम्मानित किया।
जी, प्रभुलाल जी। जी। जी।
माननीय मुख्यमंत्री वसुंधरा जी थे, उन्होंने भी सम्मानित किया।
जी।
वेंकट नायडू जी थे, उन्होंने भी मैं सम्मानित हो चुकी हूँ।
जी। जी।
और हर जगह हर एक कॉलेज है वहाँ पे मैं सम्मानित हो सकती हूँ, कोलकाता में भी हर जगह पे।
जी।
और हमारे जो अब के जो मुख्यमंत्री जी हैं अशोक गहलोत जी, उन्होंने भी मुझे सम्मानित किया है।
जी।
तो मैं चाहती हूँ कि किसान के लिए एक सम्मान सबसे बड़ी चीज़ है और हर एक किसान को अगर ये सम्मान मिलता तो उसका खुशी का ठिकाना नहीं रहता।
जी।
और एक ऐसी चीज़ है कि एक किसान अगर अपने खेत में कोई नई नई चीज़ों का अगर वो यहाँ अपना इनोवेशन कर रहा है तो ये बहुत अच्छी बात है।
हाँ जी।
अब मैंने एक रेड डायमंड का एक अमरूद लगाया, उस पर बीज बिल्कुल नहीं है, अंदर से वो लाल है।
जी। जी।
वो ऐसी एक अमरूद की खासियत है कि जो आधा किलो तक की साइज आएगी और मिठास उसमें बहुत ज़्यादा है।
जी जी।
तो इसलिए मैं चाहती हूँ हर एक किसान भाई अपनी खेती में ही अलग अलग तरीके से इनोवेशन वो कर सकता है।
हाँ, ऐसे इनोवेशन भी होना चाहिए और किसान को करना चाहिए, क्योंकि किसान थोड़ा सा जहमत उठाना भी नहीं चाहता। वो यही चाहता है जैसे नॉर्मल जो परंपरागत खेती करता आया वो उसी को करने में लगा हुआ है, लेकिन थोड़ा सा हटना उनको पड़ेगा।
जी, बस उसी लकीर पीटता रहता है, वो हटना पड़ेगा। और एक किसान अगर जो अपने तीन हज़ार रुपये की अगर वो जो इनकम कर रहा है, अगर वो अपने खेत में रह करके वो अगर वो तीस लाख रुपए कमा सकता है, तो मैं ये चाहती हूँ कि उस किसान के लिए और उससे बड़ा कुछ नहीं हो सकता।
जी। जी, और आपके सामने मतलब ये लाइव में दिखा रहा हूँ कि एक महिला है वो खेती कर रही है और इतना अच्छा इन्होंने फार्म डेवलप कर रखा है। जैसे मैंने इनका जो अभी जो गेस्ट रूम है वो देखा तो वो पूरा रूम है वो जो इनका जो जो जहाँ जहाँ पर ये सम्मानित हुए हैं वो उनसे जो फोटोग्राफ्स वगैरह है, पेपर्स की कटिंग वगैरह है वो लगी हुई है।
बिहार से एक लेडीज़ है जिसने डीआरडीओ में वो नौकरी कर रही थी और आज उसने अपने डीआरडीओ में रिजाइन दिया है।
जी।
वो भी खेती करना चाहती है कि मैं नौकरी नहीं करना चाहती, मुझे खेती करनी है, क्योंकि मैं जैविक तरीके से अपने खेत में अच्छी जो है सब्जियां हो, फल है वो खाना चाहती हूँ, रसायन का जो बाहर मार्केट में मिल रहा है वो नहीं खाना चाहती।
जी। जी।
तो ऐसी महिलाओं को मैं सैल्यूट करती हूँ अगर जो अपने अस्सी हज़ार अस्सी हज़ार रुपये की पेमेंट को छोड़ के आज खेती पे आ रही है।
जी जी।
आज कई महिलाएं जुड़ी हैं मुझसे, उन्होंने अपने खेत में आज इतने बगीचे लगा रखे हैं और वो आ, अपने खेत अपने बच्चों को, अपने पति को, सभी को वहाँ लगा करके और वो काम कर रही हैं। और अपने खेत में करके हम अगर यहाँ पे मजदूर रखेंगे तो मैं चाहती हूँ कि मजदूरों को भी बहुत खुशी होगी, क्योंकि अब हमारे यहाँ अगर दस मजदूर रखते हैं तो उनको रोज़गार मिलता रहेगा।
जी। जी। हाँ, रोजगार उनको भी मिलेगा। जी
इसलिए हर किसान ऐसा चाहेगा तो हमारे जो जो यहाँ जो रोज़गार है हर एक किसान को मिलता रहेगा, जो अदर स्टेट से आ रहे हैं मजदूर हैं।
जी जी। आ, ये जो महिलाएं जो देख रही है उनको भी प्रेरणा लेनी चाहिए। भाई जो पूरा फार्म है वो नहीं कर सकते तो बीघा दो बीघा में उनको थोड़ा सा हटके इनोवेशन करना चाहिए, ये संतोष जी का कहने का मतलब है।
जी। हाँ,
आ, संतोष जी, हमारे जो दर्शक आपको देख रहे हैं, किसान भाई देख रहे हैं, उनके लिए आपका क्या मैसेज है?
मेरा किसान भाइयों के लिए मैसेज है कि किसान भाइयों आप अलग हटके करो, आपको अलग हटके करना है।
जी।
नए नए जो आविष्कार है, अलग हट जो नई नई मशीनरी आ रही है उससे आप काम में ले सकते हो।
जी। जी।
आप बा, बागवानी की तरफ आओ ताकि अपने ही आप अपनी आय जो है दुगुनी कर सकते हो। और इस बागवानी में इतनी मेहनत भी नहीं है, क्योंकि इसको हमने अगर एक बार लगा दिया तो बीस साल तक इसको देखने की ज़रूरत ही नहीं है।
जी। सही बात।
जैसे हमने गेहूं बाजरा बो दिया, एक साल बो दिया, फिर कटाई करेंगे, फिर दोबारा निड़ाई गुड़ाई करेंगे, फिर बुआई करेंगे, तो ये एक घाटे का सौदा इसीलिए आ रहा है।
हम्म। हाँ।
और पेड़ों को एक बार लगा दिया, बीस साल तक हमें इनके देखने की ज़रूरत ही नहीं है। और इन्हें हमें इन इतनी इनकम मिल रही है कि हम आगे बढ़ सकते हैं और अपने बच्चों को भी आगे बढ़ा सकते हैं।
पर पता नहीं किसानों का मोह उस जो परंपरागत खेती से छूट नहीं रहा अभी भी। का, काफ़ी कम किसान है जो उसका मोह छोड़कर इधर आ रहे हैं। बाकी मेरा भी पर्सनली ये मानना है कि हमें बागवानी की तरफ जाना चाहिए। भाई पूरी रिस्क अपन अगर नहीं ले रहे हैं तो बीघा दो बीघा में आजमा कर हमें स्टार्ट तो करें।
नहीं, अगर किसी किसान भाई के पास बीस बीघा है तो वो अपने पाँच बीघा में कर सकता है, और उसमें अगर उसे घाटा नहीं हो रहा है, मुनाफा हो रहा है, तो वो फिर धीरे धीरे आगे बढ़ सकता है।
जी। और वो तो सीधा सा है कि जैसे हम जो नॉर्मल जो खेती करते हैं बाजरा गेहूँ की, उनमें हर छः महीने पे चार महीने पे फसल पकती है, कटाई, निराई, गुड़ाई काफ़ी सारे, उनमें जो लागत है वो बहुत बढ़ जाती है, तो फिर जो किसान के जो बचत होती है, नेट इनकम होती है, वो नहीं हो पाती है।
हाँ जी। जी। उन्हें सामने ही आ रहा है।
सामने आ रहा है, बिल्कुल उसमें सामने आ रहा है।
जी।
और ये तो हमारे सामने है कि एक बार हमने अगर पौधा लगा दिया तो वो दस पंद्रह साल तो कहीं नहीं जाने वाला।
हाँ। जी, यही है। और किसान भाइयों को ये दिखा रही हूँ, जैसे अब ये हमारा अनार का पेड़ है, अब इनके हमने फ्रूट ले लिए, फ्रूट लेने के बाद अब हम इनकी कटिंग करके पौध तैयार कर लेंगे तो हमें डबल मुनाफा हो रहा है, तो वो तो हर एक किसान भाई भी कर सकता है।
जी। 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 किसानों के लिए एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि जो इन्होंने जो फार्म डेवलप कर रखा है उसके साथ साथ में इन्होंने नर्सरी भी डेवलप कर रखी है और नर्सरी में ये किसानों को पौधे उपलब्ध करवाते हैं वाजिब रेट में। संतोष जी, मैं चाहूँगा थोड़ा सा नर्सरी के बारे में आप बता दीजिए, नर्सरी का क्या सिस्टम है, कौन कौन से पौधे आपने लगा रखे हैं, किस हिसाब से आप किसानों को देते हैं?
हमारी जो हमने हर प्रकार की हमारे जो नर्सरी है इसमें पेड़ लगा रखे हैं और हर एक किसान भाइयों को उपलब्ध करवा रहे हैं। उपलब्ध करवाने के बाद किसान भाइयों को मैं ये भी हर एक बताते हैं कि भाई आपको किस तरह से पेड़ लगाना है।
जी।
किसान को लेने से ही कुछ नहीं होता है, किसान को लगाने का तरीका भी आना चाहिए।
जी। मतलब प्रोडक्शन दिलवाने तक आप उनको गाइड करते हो?
उनको गाइड करते हैं उनको।
गाइड।
और हर एक किसान भाइयों को मैं ये बताना चाहूँगी कि यहाँ आने में किसी को दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि हमने अपना एक अपना जो वेबसाइट है वो भी बना रखा है, Sekhawati krishi farm एवं उद्यान नर्सरी के, उसमें अगर वो लोकेशन डालेंगे तो अपने आप आ जाएगी।
जी। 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 जी।
तो हर एक किसान भाई यहाँ अपने आप आ सकता है और बरसात के दिनों में और फरवरी मार्च के अंदर किसान भाई आते हैं और वो यहाँ पर ट्रेनिंग लेते हैं।
जी।
और मैं ये चाहूँगी कि हर एक किसान भाई आकर के पहले जहाँ से ही पौध खरीदे तो वहाँ देखे पहले, तो उन्हें देख करके बाद में ही पौध खरीदे।
जी।
अगर उन्हें पाँच साल तक वेट करना पड़े तो वो बहुत घाटे का सौदा हो सकता है। और,
आपने जो नर्सरी है वो रजिस्टर्ड नर्सरी कर रखी है?
और हमारी जो ये नर्सरी है रजिस्टर्ड है, हर एक किसान भाई चाहे अदर स्टेट कहीं पे भी लेके जाए उन्हें सब्सिडी मिलेगी।
जी।
और एक किसान भाइयों को सब्सिडी मिलना बहुत ज़रूरी है,
बिल्कुल। किसानों के लिए सब्सिडी मिलना बहुत ज़रूरी है और सब्सिडी के लिए नर्सरी का रजिस्टर्ड होना भी ज़रूरी है।
होना ज़रूरी है।
तो इनकी जो नर्सरी है वो रजिस्टर्ड भी है, तो आप यहाँ से पौधे ट्राई कर सकते हैं और इनके फार्म तक पहुँचने में आपको दिक्कत भी नहीं होगी। आप ऑनलाइन सर्च करेंगे गूगल वगैरह पे, जो मैप वगैरह पे इनकी आपकी लोकेशन है वो फार्म की मिल जाएगी।
हाँ जी, यहाँ जो अपनी खाद बना रही हूँ वो भी अपनी देसी गाय रख करके उसमें जीवामृत है, डिकम्पोजर है और हमारा जो जीवामृत है, पंचामृत है, वो सब हम अपने घर पे ही बना रहे हैं।
जी। जी।
क्योंकि किसान के पास बचत किस चीज़ की है, वो अपने घर पे बनाएगा उसी चीज़ की बचत है।
सही बात है।
बाज़ार से अगर हम कुछ लाते हैं तो हमारे पास बचत कुछ भी नहीं रहेगी जी, वो बचत में से जाएगा,
वो बचत में से ही जाएगा। और किसान की जो आय कम होने का एक सीधा सा कारण ये भी है कि किसान के उत्पादन की लागत है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है।
ज़्यादा हो जाती है। और हर एक किसान भाई ये सोचता है कि चलो हमने फसल तो ले ली, लेकिन अब उसको बेचेंगे कहाँ, तो उसका मार्केट भी किसान अपने खेत में बना सकता है।
जी। जी।
जिस तरह से हमने बना रखा है, हमारे जो फल है हमें कहीं मार्केट में ले जाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हर एक यहीं से आके ख़रीदता है, क्योंकि रसायन का कोई खाना ही नहीं चाहता।
जी। जी। जी जी।
इसलिए मैं चाहती हूँ किसान भाइयों आप पेड़ लगाओ, आपको बेचने की दिक्कत ही नहीं आएगी कहीं पे, हर एक यहाँ पे आ, आपके ही खेत में आकर के ले जा सकता है।
जी।
तो इसलिए मैं चाहती हूँ हर एक किसान भाई अपने घर पे ही वो खाद है, स्प्रे है, वो सब तैयार कर सकता है, उन्हें कोई दिक्कत भी नहीं है,
जी। तो उनके जो अगर ऐसा किसान भाई करेंगे तो उनके उत्पादन की लागत है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी, क्योंकि किसान के थोड़ी सी भी अगर समस्या आती है, जैसे आज ये अनार का पौधा है, इसमें अगर थोड़ी सी भी समस्या आएगी वो बाजार में जाएगा तो एक झोला भर के दवाइयों का लेके आएगा और वो बिल उसका जो बनेगा वो किसान को पे करना है, तो वो सीधा सा उसकी जो बचत है उसमें से जा रहा है।
ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। जी,
तो किसान को और रसायन उसके पेट में जा रहे हैं, फिर जो ज़मीन की जो क्वालिटी ख़राब हो रही है वो एक अलग चीज़ है।
उसी में से जा रहा है किसान, वो रसायन वो उसी के पेट में जा रहे हैं। हाँ जी।
तो मेरा भी किसानों को यही कहना है कि आपको थोड़ा सा ये मेहनत तो उसमें ज़रूर होगी, लेकिन आपकी जो आय है वो बढ़ेगी और आपके लिए स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा रहेगा और आपका जो ज़मीन का स्वास्थ्य है वो भी अच्छा रहेगा।
मेरे पास अलग दूर दूर स्टेटों से किसान भाई आ रहे हैं, यूपी, बिहार, कोलकाता और अलग हरियाणा है।
जी। जी। जी।
तो हरियाणा की साइड भी बहुत से लोगों का रुझान हुआ है कि क्योंकि वहाँ पे जो कपास बोते हैं तो कपास है, गेहूँ है, इनमें रसायन ज़्यादा डाल रहे हैं, तो वो उसे छोड़ करके वो बागवानी में आना चाहते हैं क्योंकि वो अपने खेत को बचाना चाह रहे हैं।
जी जी। जी।
और मैं ये चाहती हूँ कि जितने भी किसान भाई हैं, गुजरात की ओर है, तो गुजरात में कच्छ साइड की ओर जो किसान भाई हैं उनका तो अलग ही रुझान है।
जी। जी।
वो अगर कोई नई वैरायटी देखते हैं तो वो सबसे ज़्यादा आगे आते हैं। तो कच्छ भुज से मेरे पास इतने किसान भाई आए हैं, एप्पल के प्लांट उनके एक एक किसान भाई ने हज़ार हज़ार प्लांट लगा रखे हैं, तो उनकी सोच आगे बढ़ रही है।
जी।
हर एक डिस्ट्रिक्ट से मेरे पास जो किसान भाई आ रहे हैं, जयपुर से देख लो, चाहे हर हरियाणा, हर जगह से जो किसान भाई आ रहे हैं वो इतना खुश हैं कि अगर भाई महिला कर रही है तो हम क्यों नहीं कर सकते, हमारे बच्चे हैं, बहू बेटियां हैं, मोटिवेशन आता है।
जी जी। हाँ, एक एक अंदर से मोटिवेशन आता है कि भाई ये महिला कर रही है तो हमारे भी कर सकते हैं।
जी, हर एक यही रुझान है सबका। और मैं ये चाहती हूँ कि आप लोगों की मदद से, आपने जैसे मुझे बाहर दिखाया तो हर एक सोच के आगे बढ़ रहा है।
जी। जी।
और हमारी नर्सरी में आप देख सकते हैं, आपको ऐसा सेफ पेड़ मिलेगा, कोई भी बिना रोग रहित मिलेगा।
जी।
और उसे लगाने के बाद तीसरी साल लगने को तो लगाने के बाद ही फल स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन हमें उनको दो साल तक तोड़ना पड़ेगा, क्योंकि दो साल तक तोड़ेंगे इसलिए वो पेड़ ग्रोथ कर जाएगा, उसके बाद हम फल ले सकते हैं, उसकी हमारे पास गारंटी है।
जी। जी जी।
ये नहीं है कि लगा दिया और उस पर फल नहीं आएंगे।
जी जी। हम जो भी कर रहे हैं वो उनमें हमारा जो मेन जो पर्पज़ होता है वो इनकम का होता है।
जी।
मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपकी जो इनकम है वो लगभग कितनी सालाना हो जाती है?
इनकम के लिए हमने जैसे पहले अनार का हमारे पास प्रोडक्शन होता है, उसके बाद मौसमी का होता है, फिर नींबू का होता है, फिर सेब का होता है।
जी। जी। जी।
इसलिए अलग अलग का हमने सारा टारगेट निकाल करके और जैसे इन्हीं की पौध तैयार कर रहे हैं तो पौध का इनका हमारा पास से पच्चीस लाख रुपए का टारगेट हो जाता है।
जी।
और कभी अगर गर्मी है, सर्दी है, इससे अगर पौध अगर उस समय पौध ज़्यादा हो जाती है तो तीस लाख रुपए तक का भी टारगेट हो जाता है। और इसी खेती से मैंने अपने बच्चों को आज हर एक पढ़ाई करवाई है। दो बच्चों को एग्रीकल्चर से बीएससी करवाया है और एक बच्ची को बीएड करवा करके आज वो पढ़ रही है, आगे वो तैयारी कर रही है।
जी। जी।
और छोटी बेटी को मैंने सुपरवाइज़र बनाया। मैं चाहती हूँ हर एक किसान भाई अपनी खेती में करके अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षित करे, उन्हें पहले अपने पैरों पर आत्मनिर्भर बनाए।
शिक्षित करें उनको। जी।
और लड़के को मैंने एग्रीकल्चर से बीएससी करवा के इसी खेत में छोड़ा है, क्योंकि तू पढ़ लिख करके नौकरी करके क्या करेगा, तुझे खेती में रहना है तो खेती में ही अगर तू कमा सकता है तो तुझे नौकरी पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है।
जी। सही बात।
और मैं ये चाहूँगी कि किसान भाई पैसे इकट्ठा ना करे, भाई बच्ची हो गई तो उसके लिए दहेज के लिए, अगर उन्हें दहेज देना है तो वो उन्हें पेड़ दे सकते हैं, ताकि वहाँ पर्यावरण शुद्ध रहे हमारा और उनको भी इनकम मिल जाए, उसके सास ससुर है चलो उनको इनकम मिल जाए।
जी। जी, जी, ये भी बहुत अच्छी बात ये भी बहुत अच्छी बात। जी। जी।
मैंने अपनी बेटी को पाँच सौ इक्यावन पेड़ दिए थे, तो आज उसके सास ससुर सब उसी में काम कर रहे हैं और उन्हें इनकम हो रही है।
जी। जी, जी।
तो इसलिए हर एक बराती को दो दो पेड़ दे दिए तो आज वो बराती भी खुश हैं। फिर मैंने छोटी बेटी की शादी की तो ज़्यादा बराती आए, बोले भाई वहाँ जाएंगे हमें अच्छे पेड़ मिलेंगे तो हम बराती में जाके दो दो पेड़ लेके आएंगे तो वही हमारे खेत में लगाएंगे, तो वही फिर हुआ, तो उसमें भी हमने बरातियों को पेड़ दिए।
जी। जी। जी, जी। जी, जी। बहुत अच्छी बात है और ऐसी महिलाओं को सैल्यूट है और जो दूसरी जो महिलाएं देख रही है उनको भी इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए कि जब ये कर रहे हैं तो आप भी कर सकते हैं और पुरुषों को तो प्रेरणा लेनी ही चाहिए, पुरुषों को तो करना भी चाहिए। संतोष जी, आपने हमें समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करूंगा कि किसानों को आपकी जी ये जो जानकारी है वो पसंद आएगी। धन्यवाद। राम राम।